हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मार्केट अनालसी इस वीडियो के अंदर और सब से खास बात आज हम करेंगे एक ऐसी रिलेशनशिप की जो की मिड कैप इंडेक्स और निफ्टी के बीच में होगी और इसके साथ साथ जो आज हम चार चार्ट पर बात करेंगे निफ्टी के ऊपर बैंक निफ्टी के ऊपर स्मॉल केप इंडेक्स और मिड कैप इंडेक्स पे व्यू हमारा मार्केट के ऊपर किस तरीके का है वह आपको वीडियो के दौरान समझी में आने कि हम चेस्टा करेंगे हमारा कोई भी जो व्यू है वह एक उनली प्रेडिक्शन है इनिश्ट वाज सला लें मैं केवल और केवल एजुकेशनल प्रपोसित के लिए आपके साथी शेयर करूं अगर आप किसी भी तरीके अगर प्रॉफट कमाते हैं तो उससे आप से कोई शेयर नहीं मांग रहे और इसी तरीके से अगर आपको कोई लोस होता है तो उसके इस हफते क्या किया है निफ्टी और इस हफते जो क्लोज दिया है वो आप क्लोज देखेंगे dol पर हाइस्टेश क्टानरा के दिए समें लेकिन दीन दिन के लिए और उसका फूल आप सेल नहीं आया और उसके बाद आलेकि निफ्टी ने एक अच्छी आउट परफॉर्मस दी और उसमें ज्यादा श्रे जाता है बैंक निफ्टी स्टोक्स को और हम चर्चा भी कर रहे दे पिछले फते भी जब तक कि निफ्टी बैंक के शेस नहीं चलेंगे निफ्टी अपना हाई नहीं निकाल सकता तो निफ्टी ने हाई निकाल जब बैंक निफ्टी अपने 52 वीक हाई की तरफ पहुच गया अब हमारे व्यू कहाई बैंक निफ्टी के स्टोक्स में एक खीचा तानी चल रही है और मुझे परसनली ऐसा लगता है कि खीचा तानी ब तो हमें यह लग रहा कि देखीगा पिछले चार वीक और जो थे वो तेजी के थे और उससे पहले जो चार वीक थे वो मंदी के थे तो दोनों ने अपनी बारी खेल ली बुल्स ने भी खेल ली बियस ने भी खेल ली अब बारी किसकी है अब बारी है उपनी लेवल से बजा वो हे Small cap index और जो Nifty के Major Large cap Stokes है उनके बीच के सभी स्थल्व को व्यत्री को मैं संग्या दूँगा यहां पर हाथी கonna डिज्ट स्थॉक्स की ऐनी कि elephant वर जहां पर हम चप्छा करेंगे Mid Cap Stokes की तो वहaiं He 1984 है अमारे लिए खरगोश की बात करेंगे हैं यानि कि खरगोश से उसकी विवेचना करेंगे और अगर कभी स्मोल केप की जड़त होई तो हम गिलहरी से उसकी जो है तुल्ला करेंगे तो सीटी सी बात ही है कि निफ्टी बैंक के अंदर एक जो फाइनेशल्स है उसमें एक अच्छी तेजी हम इस अफ़ते देखने के लिए मिली पिछले चार अफ़तों के अंदर पिछली मंतली एकस्पाइरी के बाद बजारन एक तेजी पकड़ी और बजारन में जो एक शोट विल्डप थे वो दुबारा से कवर होते हुए नजर आए अब हमारे व्यू क्या बनता है कि बजार यह यहां पर यहां कहीं पर इसके आसपर देखेंगो 1200 पॉइंट की बाद मैं नहीं कर रहा है यहां पर चलने के बाद बजार एक अच्छा क्रैक इस महीने के लिए दे सकता है यानि कि अब हमें अगली जो दो केंडल्स है यानि कि अगले दो हफतों के लिए हम उपरी लेवल स से एक अच्छी सेलिंग हम एंटिस्वेट कर सकते हैं और हमारा जो व्यू है वह सीधा सीधा क्लियर कट है कि बजार उपरी लेवल पर सेलिंग प्रेशर देखेगा और सेलिंग इस बार जब आएगी तो आब यह बात समझेगा अब की बार अगर बजार गिरता है तो बजा इसके लावर जो ट्रेजरी बॉंड्स बैंकों के पास है उन ट्रेजरी बॉंड के अंदर भी उनकी वैल्यू डिमनीश होने की चांसे है क्योंकि अगर रेट ऑफ इंटर्स यहीं पर खड़े रहते हैं और बढ़ सकते हैं क्योंकि हमें लग रहा है कि इन्फिलेशन के जो डेटा है वो भी वर्ल्ड वाइड इतने कंफर्टेबल नहीं हुए है तो यह जो रेट ऑफ इंटर्स यह हायर रहेंगे और यूस के बार के लिए दुबारा से बढ़ सकते हैं या फेस्टिबल सीजन के बाद दुबारा से एक चांसे आ सकता है उपर से दुबारा से सियार बढ़ने का तो मुझे यहां पर बैंकिंग सेक्टर में उपरी लेबल से एक अच्छी खासी सेलिंग की सम्भावना बनती हुए लग जो प्रीम मतलब 70 रुपे हुआ करते थे आज से एक डिड़ साल पहले वो प्रीम 15-14 रुपे है तो जीरों के बराबरी हो गए तो कुल मिलाकर यहां पर इंडिया विक्स नीचे की तरफ आगया बट मुझे लग रहा कि इंडिया विक्स ब्रेक आउट करेगा और इंडिया ग्रीम गेंडल बनाने जा रहे ऐसा भी परती तह आपको होता होगा लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस बार की ग्रीन गेंडल शायद या तो इतनी बड़ी नहीं रहेगी ग्रीन छोटी हो जाएगी और एक ब्राइट चांसिस हैं कि यह ग्रीन केंडल जो है एक डोजी टा अच्छे खासे प्रोफिट बुकिंग सेशन में जाते हुए नजर आएंगे और जातर शोट्स है अपने काट लिया और फाय इसकी और हो सकता है कि ब्रोडर मार्केट में भी जो बड़े प्लेर्स प्ले करते हैं वो एक अच्छी खासी प्रोफिट बुकिंग करेंग और ज जो मजबूती के संकेत है और मंथली चाड़ के उपर भी अच्छी केंडल दी है बट मुझे लगता है कि बस यह भी कि जो था यहां पर भी तेजी थमती नजर आएगी और बजार दुबारा से हो सकता है 100-200 बंड भी और चला जाने इफटे तो इसलिए हमारे है कि थोड़ पोजिशन बनाई जाती है बड़े प्लेयर के लिए उनको भी थोड़ा से समय चाहिए और यहां से बड़िया वाली प्रोफिट बुकिंग आपको देखने के लिए मिलेगी सफ्ते के तोरा रहे और इसके बाद अगर हम बात करें निफ्टी मिड़ का बाई निफ्टी मिड वन वे जब कभी ऐसे बजार चलता है न तो भाई ऐसी बड़ी बड़ी रेड गंडल आपको देखने के लिए मिलती है यह तो एक इशारा था खाली एक विल वाटर टेस्टिंग थी कि वह नीचे कितनी बाईंगे बड़े प्लेस को पता चल गया अभी बायर है बायर में द बात करें तो दम है तो भाईया उसनने दम दिखा दिया तो उसने खाव थीग कॉन दिखा दिया तो थोड़ा सा खीच लेते हैं तो और खीचेने के बाद हो सकता है की थोड़ा सा ओर खीचे बजार और फिर बढ़ी आवाली कर्रेक्शन हो और इस केंडल के भी नीचे इस महीने के का जो क्लोज है वो देखने के लिए यह जो 40,104 का की वेल्यू आपको नजर आ रही है इतनी बड़ी विक्ये साथ तो यह आपको पहला इशारा दे रही है कि बजार में कुछ मिड़कर स्मोल कप में भी बढ़ा होने वाला है बहुत सारे जो वीवर्स हम से सवाल भूचेंगे सार आप तो खुद पेपर स्टोक्स में बुलिश है हाँ भाईया बुलिश है नीचे एसे तरीके से वेस्ट कोस्ट के अंदर भी हमारि इन्वेस्टमन कोईशन है तो वह जो शेयर वह भी 680-580 रूपे एक आसपर चल रहा है और इसी तरीके से-400 रुपे एक आसपर जेएका माल नेते हैं कि यह शेयर भी 15 20 परेंट होंगे हम इनमें लोंगर टाइम एंदर प बचा कि रखी हुई है तो यह है हमारा डिस्कलोजर भी कि यह जो चार पेपर स्टोक में भी। क्योंकि आप में से जिए बौलूंगा तो आप भोलोंकर फिर आप ने क्रिड लिया तो वो भी मैं आपको children description दूसरी बात है क्योंकि हमें ही लग रहा हूं कि paper sector बिजा has the most cheap ऐसा से raise to its point प्राइस गटा रही है दूसरा उनको फ्यूल्स के खर्चे जो है रिडीज हो रहे हैं क्योंकि उन्होंने टेक्निक्स बदल ली है इंप्रूव कर लिया है जो मैं स्पेशली जिन सक्टर में जिन शेस की बात करो उनमें तो यहां से उनको एक मार्जन्स जो है वो जादा ही बेचेंगे लेकिन प्राइस गम करके बेचेंगे उसके बावजूद क्योंकि रोमेटरल बहुत सस्ता हो गया उनका और उसके अलावा जो उनकी जो फ्यूल्स के कर्चें वह भी वहां पर गट रहे हैं तो उसकी वज़े से जो ओपरेटिंग मार्जन से नेट पो शेयर कर रहे हैं इसके लावा भी मुझे एक और कंपनी भी ठीक लगती है मेरा कोई डारेक्ट इंवेस्मेंट नहीं है वह क्वांटम पेपर तो यह पांच कंपनीया मुझे लग रही है पेपर के इंदर ठीक है बार मेरी जो प्रस्तन है उचा रहा है तो मैं उसके लिए क्योंकि उसमें हमारा जो टाइम फ्रेम में इंवेस्मेंट करने का दो से तीन साल का है और वहां पर हमें लग रहा है कि दो से तीन साल के अंदर सो पसंट तक की रिटन आ सकती है अब यह तो होगे बात तो मार्केट शोटर में कैसा लग रहा है वह मैं आपके साथ चर्चा कर रहा है अब यहां पर हमें लग रहा है कि ही जो टेस्टिंग हुई है इसके बाद बजार में और गिरावट आपको देखने के लिए मिल सकती है ऐसे जटके अब आपको लगते हुए नज रहेंगे यह जो बड़े प्लेयर्स हैं जिन्नोंने यह भाईया माल खरीदा कि इलेक्शन वाले प्रिड़ में हम जा रहे हैं अब कुछ ऐसे भी सुख भुगाट होने लगी है कि मोदी जी को भी चैलेंज मिलने लगे हैं वहां लेकि वह हमें ऐसा लग रहा है परस्टिंग अभी मैं पॉलिटिकल पंडित तो नहीं हूं बट अभी ऐसा लगए जिस जो है बीजेपी हमेशा से मानती रही है लेकिन फिर भी हमें ऐसा लग रहा है कि इनों ने जो पिछले 5-10 साल में अपनी पकड़ बनाई है संगठन में पबलिक के उपर और जो काम अपने की हैं और उसके बाद देखिए कि नेरेटिव जो सेट किया है उस नेरेटिव के आ इन सब में मानके चलिएगा 50% जो आज बोल रहे हैं यह सारे PSU बेंक की स्थिती बदल जाएगी सरचना बदल जाएगी 50% की क्रेक्शन हो सकती है आज यह बहुत मजबूत लग रहे हैं क्योंकि corporate governance भी यह सरकार की governance है मतलब corporate governance मतलब company की governance है नहीं को इस वजे से वो चल रही है इसी तरीके से जो defense के अंदर जो shares है या जो shipping company जो ship building उन सब के साथ यह होगा यह अमने बहुत बार देखा बजार में अगर सरकार गिर जाती है और अगर मोदी जी आते हैं फिर इनको कोई कुछी नहीं कर सकते हैं और similarly railway stocks के उपर तो यह जो है एक बड़ा रिस्क है और यह जितने भी शेयस बताएं में 50% में मामूली बतारों 80% तक भी गिर सकते हैं अगर मोदी जी दुबारा प्रदानमंतरी नहीं बनते हैं या BJP की गवर्मन नहीं आती है तो यहां पर हमें लग रहा कि गवर्मन तो शायद उनकी बनेगी इसलिए बजार भी तो मानगी चल रहा है उन्छे इसको दोड़ाया जा रहा है तो लेकिन उनमें भी एक अच्छी खासी क्रेक्शन आ सकती है बजट से पहले उसके बाद यह देखिएगा मिड़ के भेंड़ का चार्ट यह किसी की सुनी नहीं रहा यह देखिएगा तेजी थी इनकी मंतली चाड़ पर देखा अब उसके बाद एक कंसोलिडेशन का पीरड रहा फिर एक तेजी भर दी अब तेजी करने वाले तो कहरे हैं हम तो 45,000 पर यह देखिएगा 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 यह देखिए तो इस तरीके से profit booking होती है उस समय हमारे paper share फुड़े न बचेंगे वो भी गिरेंगे बड़ जब वो गिरेंगे तो हम अपनी position double कर लेंगे क्योंकि हमारा view अगले 2-3 साल का है हाँ जी nifty mid cap hundred अब mid cap hundred में भी देखेगा यही candle बनी थी आपकी मंदली जाड़ में तो यह सब को आने में भी कौन सी देर लगेगी यह आगर रुके का सीधा दस तजार साड़े दस तजार क्यास परस तो कर्रेक्शन आती जब ऐसी आती है अब अगले मतलब 15-20 दिन बजार में कभी भी आपको पढ़िया वाले profit booking के संकट दीख सकते हैं क्योंकि जो कल आमने देखा ना बजार जानी की फ्राइड़ में बजार में पोटके प्रीमें में घत्म होगे सब लोग वाई तेजी इंबेड़ के सारी दुनिया तेजी इं निफ्टी इतने बड़ी जब आपके वेस होता नितना मजबूता अगर बाइंग तो यह पोई सी खवर अफ़ा इतनी बड़ी गिरावट दे सकती है नहीं बड़े बुले ने गेम खेला था नीचे लोगों के स्टोफ लोगए हुँआ हो वह कट अपर गार दिये तो अभी बजार में वोलटिविलिटी भेंग का रूप से लोटने वाली है और इसके मुझे इसलिए मैं क्या रहा हूँ इस महीने के अंते तक बारा और तेरा के बीच हम पूँच जाएगा और होसक तक लवीने तक 14-15 पूँच जाए और इंडिया विक्स 30-50% तक आपको ब जब जब गए बड़ा तो यह दोनों मिलने के लिए याए यानि कि दोनों के अंदर निफ्टी के अंदर और Cnx Midcap Index के अंदर प्यार मुबद बनी रहती है यह साथ सा चलते रहते कोई दिक्कत निए दोनों अच्छे से तरक्की कर रहते है फिर जब अच्छे से तरक्की कर यह बहुत ही जल्दी प्यारा में बदलने वाला है तो इसका मतलब है कि आपको यहां पर भी हलकी खुल की करेक्शन भी मिलेगी निफ्टी में परसेंटेस तमस में क्यों कि पांच परसेंट आजएगी दस परसेंट आजएगी लेकिन से मिड़काप इंडेक्स जैसे इंडेक ब्रेम के अंदर कर रहे है तो इससे यह तो इशारे मिलते हैं और आज की वीडियो हो गई 18 मिनिट की वीडियो आपको कैसी लगी जरूरू से जरूरू जरूरू बोक से बताईए भाई है मेरा व्यू के साथ सहमत हो ना हो आपकी मर जी मैंने अपनी राय रख ली है मेरा अ अच्छाँ ट्रेडिंग में अपनी मंदी की पोजिशन। वे इन्वेस्टमेंट में तेजी की का है। अगर मंदी हाएगी उसके लिए वहाइए उसके लिए इन्टींूर के सांथ बैठे हुआ है ट्रेड में अपनी पोजिशन तो अल्टिमेटल हम एक तरीके से हैज बैठे हुए और बजार जब खुलता है न स्क्रीन खुलती है तो उसके अकोडिंगली भई हम ट्रेड करते हैं जो इंट्राडे में क्लोज भी हो जाते हैं कुछ कहरी भी रहते हैं तो इसलिए भईया हमा झाल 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 झाल